पटवारी की परीक्षा को लेकर प्रभावी रूप से तैयारी किस प्रकार की जाए, पटवारी की परीक्षा की तैयारी को लेकर क्या हमारी स्ट्रेटजी हो, पटवारी का सिलेबस क्या है, सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे पास में कौन सी बुक्स होनी चाहिए, उन बुक्स में हमको किन टॉपिक्स पर अप्रोच करनी चाहिए, यानी इस प्रकार के ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जो इन दिनों आपके दिमाग में चल रहे हैं। और इसी प्रकार के प्रश्न आजकल विद्यार्थियों के द्वारा मुझसे भी पूछे जा रहे हैं कि सर मार्गदर्शन करिए कि हम किस प्रकार से पटवारी की तैयारी अच्छी स्ट्रेटजी के साथ में, अच्छी रणनीति के साथ में कर सकें। तो आपके इन सभी प्रश्नों का जवाब देने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी उपलब्ध कराऊंगा कि पटवार की परीक्षा का सिलेबस क्या है, उसका पैटर्न क्या रहेगा, कौन सी बुक्स आपको लेनी चाहिए, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस प्रकार आपको पर डे पढ़ना है, इन सब बातों पर मैं डिस्कस करूंगा। तो देखिए, ये तो हमको पता है कि पटवार की परीक्षा को लेकर नोटिफिकेशन आ चुका है, यानी परीक्षा की डेट नहीं आई है लेकिन पटवार की भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन आ चुका है। और 20 जनवरी 2020 से 19 फरवरी 2020 तक पटवारी की परीक्षा को लेकर ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे। यानी कि अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो अभी है 13 दिसंबर 2019 और अभी एक महीने से ऊपर का समय है जब ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आरंभ होगी। तो कहने का मतलब मोटी मोटी बात यह है कि अभी दिसंबर 2019 से आपके पास में 4 से 6 महीने का समय है पटवारी की परीक्षा की तैयारी को लेकर, और इतना समय सफिशिएंट होता है, पर्याप्त होता है किसी भी स्तर की तैयारी को करने के लिए। तो अगर बोर्ड की कृपा हुई तो 4 से 6 महीने के समय में यह परीक्षा आयोजित हो जाएगी, और अगर बोर्ड की कृपा नहीं हुई तो आपको और भी ज्यादा समय मिल सकता है, यानी 4 से 6 महीने का समय तो है। ठीक है, अब पटवारी की परीक्षा का जो पैटर्न है और सिलेबस है वो पहले से चेंज कर दिया। पहले क्या था उस पर हम चर्चा नहीं करेंगे, अभी क्या है उस पर मैं बात करूंगा। अभी नया जो पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग आपका केवल एक पेपर लगेगा और उस एक पेपर में आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी। नेगेटिव मार्किंग जो होगी वो 1/3 होगी। एक प्रश्न का उत्तर अगर आप गलत देते हैं तो 1/3 अंक आपके काटे जाएंगे। अब नया जो सिलेबस है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग टोटल 5 अलग-अलग पार्ट दिए गए हैं और उन 5 पार्टों का कितना कितना अप्रोक्स वेटेज दिया गया है, यानी अनुमानित कितना कितना भार दिया गया है, वो मैं आपको बता रहा हूं। तो एक परसेंटेज के हिसाब से समझना, मैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस नहीं बता रहा हूं, यानी प्रश्नों की संख्या के आधार पर नहीं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि परसेंटेज में उनकी कितनी कितनी हिस्सेदारी है। जैसे मान लो अगर 100% टोटल है तो 100% में जो पहला पार्ट है वो आएगा आपका एक तो जनरल साइंस का, पहले पार्ट की मैं बात कर रहा हूं, पहले पार्ट में general science, Indian history, Indian geography, political science और करंट इश्यूज, ये आपका आएगा पार्ट वन में और इसका वेटेज है 25%। दूसरा जो आपका पार्ट आएगा वो आएगा राजस्थान जीके से रिलेटेड, जिसमें राजस्थान की ज्योग्राफी, राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान का कल्चर और राजस्थान से रिलेटेड पॉलिटिकल साइंस का पार्ट, और यह आएगा आपका 20% का। तो 25% और 20% कितना, 45%, तो ये हो गया। इसके अलावा है आपका पार्ट थर्ड। पार्ट थर्ड है आपका लैंग्वेज से रिलेटेड, यानी भाषा से संबंधित, और वो है आपकी हिंदी और इंग्लिश, यानी दोनों भाषाएं आएंगी, हिंदी भी आएगी और इंग्लिश भी आएगी, और इसका जो वेटेज है वो है 15%। चौथा जो आपका पार्ट है वो है मैथमेटिक्स और रीजनिंग का पार्ट, और इसमें टोटल 19 टॉपिक आएंगे और इस पार्ट का सबसे ज्यादा वेटेज है, इसका वेटेज है 30%। और रहा पांचवा पार्ट, वो आएगा कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड, और कंप्यूटर साइंस का जो वेटेज रहेगा वो रहेगा 10%। यानी ये पांच हैं और इनका वेटेज है 25% प्लस 20% यानी 45%। फिर भाषा आएगी 15% यानी कि 60%, फिर 30% मैथ और रीजनिंग यानी कि 90% और 10% कंप्यूटर साइंस यानी कि टोटल हो गया 100%, 100%। अब इसमें किस पार्ट की तैयारी कैसे की जाए, कौन सी बुक्स परचेज की जाए, पर डे किस हिसाब से पढ़ा जाए, इस पर मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं और हर पार्ट को ले रहा हूं और उससे रिलेटेड बुक्स आपको बता रहा हूं। पहले बात करता हूं पार्ट वन की। पार्ट वन में मैंने आपको बताए general science, history, geography, current issues, ये पार्ट आएंगे, और एनवायरमेंट साइंस का पार्ट भी है जो कि ज्योग्राफी में ही काउंट होता है। जनरल साइंस की तैयारी के लिए क्या करें, अगर आपके पास में पुरानी राजस्थान बोर्ड की किताबें उपलब्ध हैं, आपके पास या आपके किसी परिचित के पास या मित्र के पास, जो कि बहुत पहले चला करती थी, छोटी किताबें चला करती थी, बहुत अच्छा मैटर आया करता था, दो किताब चलती थी दसवीं में, एक तो बायो से रिलेटेड पार्ट होता था और एक पार्ट होता था जिसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री का पार्ट आता था। अगर वो दोनों किताबें मिल जाएं कहीं से तो बहुत अच्छी बात है, अगर ना मिले तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी जो किताबें चलती हैं एनसीईआरटी की या राजस्थान बोर्ड की पहले की, नौवीं दसवीं की किताब ले लेना जनरल साइंस की, और इसके अतिरिक्त लूसेंट की भी एक किताब आएगी जो सामान्य ज्ञान से रिलेटेड आती है। हालांकि सामान्य विज्ञान से रिलेटेड भी एक किताब आती है लूसेंट की, लेकिन वो मैटर बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो लूसेंट की सामान्य ज्ञान से रिलेटेड एक किताब ले लेना। उसमें जनरल साइंस का पार्ट तो आएगा ही आएगा, यानी आपका जनरल साइंस का भी काम हो जाएगा, और साथ ही साथ जो आपका पार्ट वन है जिसमें Indian history, geography, political science, वो सारा काम आपका उस एक किताब से ही हो जाएगा।
तो जनरल साइंस तो मैंने समझा दिया, नौवीं की दसवीं की किताब नई अगर है और पुरानी है तो दसवीं की ले लेना, और इसके अलावा लूसेंट की सामान्य ज्ञान की किताब आपको लेनी है। अब मैं बात करता हूं इंडियन हिस्ट्री, इंडियन ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस। तो देखो ये जो तीनों पार्ट हैं ये एक ही किताब में आपको मिल जाएंगे, और वो किताब है लूसेंट की सामान्य ज्ञान, जो कि अभी मैंने आपको बताई। इसमें लेकिन ध्यान रखना, उस किताब के अंदर आपको इंडियन हिस्ट्री के साथ साथ इंटरनेशनल हिस्ट्री का पार्ट भी मिलेगा, इंडियन ज्योग्राफी के साथ साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट भी मिलेगा। तो आपको इंडियन इंटरनेशनल हिस्ट्री यानी विश्व इतिहास को नहीं पढ़ना, वर्ल्ड ज्योग्राफी को नहीं पढ़ना, आपको केवल वो पढ़ना है जो आपके सिलेबस में है। आपके सिलेबस में क्या है? भारत का प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। तो ये आपको देखना है। अब मैं पेज नंबर प्रॉपर आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि मेरे पास जो लूसेंट की किताब है काफी पुरानी है और उसके बाद भी काफी संशोधित संस्करण आ गए होंगे, तो उसमें पेज नंबर थोड़े चेंज हो गए होंगे, लेकिन समझ लेना आप, उसमें देख लेना, वर्ल्ड हिस्ट्री का पार्ट छोड़ देना, यानी जो आपके सिलेबस में नहीं है उसको छोड़ देना। तो हिस्ट्री में ये तीन पार्ट हैं। ज्योग्राफी में जो आपका पार्ट है वो केवल इंडियन ज्योग्राफी का पार्ट है, और पॉलिटिकल साइंस में लूसेंट की किताब में जितना दिया हुआ है वो सारा आपको पढ़ना है। तो अब समझना कैसे आप तैयारी करोगे कि उस लूसेंट की एक किताब में से आपको डेली हिस्ट्री का एक पेज पढ़ना है, ज्योग्राफी का एक पेज पढ़ना है, पॉलिटिकल साइंस का एक पेज पढ़ना है, यानी डेली आपको एक एक पेज पढ़ने हैं तीनों के। और आज जैसे आपने एक पेज पढ़ा तो अगले दिन आप सेकंड पेज पढ़ेंगे, यानी समझना कैसी स्ट्रेटेजी के साथ आपको पढ़ना है कि आज आपने पहला पेज पढ़ा, अगले दिन आप दूसरा पेज पढ़ेंगे यानी उसको याद करेंगे और पिछले वाले पेज को रिवाइज भी करेंगे। फिर उससे अगले दिन तीसरे पेज को पढ़ेंगे यानी उसको याद करेंगे और पीछे के पेजों को भी रिवाइज करेंगे। तो इससे क्या होगा कि आप आगे के पेज याद भी करते जा रहे हैं, पीछे के पेज बार बार रिवाइज भी करते जा रहे हैं। तो इसका बेनिफिट ये होगा कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे और आपके साथ वहां जब ये प्रॉब्लम होती है कि साहब पढ़कर तो आए थे लेकिन याद नहीं आ रहा, ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी क्योंकि बार बार आप उन चीजों को रिवाइज करेंगे तो वो चीज अच्छे से आपकी टिप्स पर हो जाएगी। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं कि मान लीजिए आप किसी व्यक्ति से आज मिले और फिर उस व्यक्ति से आप मिल रहे हो छह आठ महीने बाद, तो भूल जाओगे उस व्यक्ति के बारे में। लेकिन सोचो उस व्यक्ति से आप आज मिले, कल परसों फिर मिल गए कहीं सब्जी मंडी में, फिर दो पांच दस दिन बाद फिर आप उससे मिल गए कहीं बस स्टैंड पर मिल गए, फिर आठ दस दिन बाद किसी और गली पे, चौराहे पे, नुक्कड़ पे फिर उससे मिल गए, फिर किसी थिएटर में मिल गए। तो बार बार अगर उस व्यक्ति से आप परिचित होते रहोगे, मिलते रहोगे, तो अब उस व्यक्ति को नहीं भूलोगे। तो ऐसा ही किताबों में दी गई जानकारी के साथ है कि बार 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 रिवाइज करते रहोगे तो वो चीजें आपकी टिप्स पर आ जाएंगी और आप उसको भूलोगे नहीं। अब सबसे बड़ी बात यह कि कुछ स्टूडेंट्स के दिमाग में सवाल आ रहा है कि सर आपने एक एक पेज बता दिए तो तीन पेज हो गए, लेकिन हमारी तो पढ़ने की हैबिट ही छूट चुकी है, हम क्या करें, तीन पेज तो हमसे पर डे होंगे ही नहीं इसके लूसेंट के। तो देखो जितनी आपकी क्षमता है, भले ही आप एक चौथाई पेज पढ़ो या आधा पेज पढ़ो, लेकिन जितनी आपकी क्षमता है आप उतना पढ़ो। होगा क्या, आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन बाद आपकी क्षमता धीरे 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 डेवलप होने लग जाएगी। और जैसे आज आप अगर एक पेज पढ़ रहे हो तो पंद्रह बीस दिन बाद आप आराम से पर डे एक पॉइंट से रिलेटेड डेढ़ से दो या तीन पेज पढ़ सकते हो। तो शुरू में आपकी जितनी क्षमता है, जितना आपसे खाया जाए, यानी जितनी आपकी क्षमता है, खाने का मतलब ये नहीं पेज खा जाए, मैं समझाने के लिए कह रहा हूं, तो जितनी आपकी क्षमता है आप उतना रीड करो। धीरे धीरे जब आपको लगे कि मेरी क्षमता बढ़ रही है, अब मैं एक से डेढ़ पेज कर सकता हूं या कर सकती हूं, तो आप संख्या बढ़ा लीजिए। इस तरीके से आप कर सकते हैं। भाई सिंपल सी बात है, आज ही अगर आपको कह दिया जाए बीस किलोमीटर की रनिंग करो तो नहीं दौड़ पाओगे ना। होगा क्या, डेली अगर थोड़ा थोड़ा दौड़ोगे, पांच सौ मीटर, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, चार किलोमीटर, तो एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप पर डे बीस किलोमीटर की भी रनिंग कर सकते हो, क्योंकि डेली थोड़ा थोड़ा दौड़ने से आपकी क्षमता विकसित हो जाएगी। तो अब देखो, ये जो मैंने तीन चीज बताई, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस, डेली एक एक पेज भी पढ़ोगे तो भी आराम से डेढ़ दो महीने में आपका इंडियन हिस्ट्री का, इंडियन ज्योग्राफी का और पॉलिटिकल साइंस का ये पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो डेली थोड़ा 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 पढ़ते रहो, आपको खुद दो महीने बाद लगेगा ये लो हमारा सिलेबस तो कंप्लीट हो गया, तो थोड़ा थोड़ा करते रहो। अब इसके अलावा देखो, एक आता है एनवायरमेंटल साइंस का पार्ट, ये भी पार्ट वन में ही आता है। तो एनवायरमेंटल साइंस के लिए आप क्या करेंगे, ज्यादातर जो मैटर है वो आईएएस की प्रिपरेशन को लेकर चल रहा है मार्केट में, एनवायरमेंटल साइंस से रिलेटेड। लेकिन यह बात भी सही है कि एनवायरमेंटल साइंस का जो पार्ट है वो बहुत ही सरल होता है, तो इसीलिए आप वो बुक परचेज करके पढ़ सकते हैं। अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो एक किताब आती है शंकर आईएएस, बहुत अच्छी किताब है एनवायरमेंटल साइंस की, उसको आप रीड कर लो। और अगर आप हिंदी मीडियम से पढ़ना चाहते हैं तो एक किताब है विजन 365, उसके लिए क्या करना, ऑनलाइन कहीं वेबसाइट पे देख लेना, उसकी पीडीएफ डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकाल लेना आप, या किसी बुक डिपो वाले के पास जाना। ज्यादातर बुक डिपो वाले क्या करते हैं, उनके पीडीएफ डाउनलोड करके रखते हैं और उनका प्रिंट निकाल कर रखते हैं, तो वहां से आप परचेज कर लेना। और रही बात करंट जीके की, तो करंट जीके में कोई भी एक मंथली मैगजीन ले लेना, जैसे प्रतियोगिता दर्पण ले लेना, और हर महीने की प्रतियोगिता दर्पण आपको लेनी है। और न्यूज़पेपर की तरह ही होती है वो प्रतियोगिता दर्पण, पांच से सात दिन में, दस दिन में पूरी हो जाती है। तो उस प्रतियोगिता दर्पण को पढ़ना और साथ ही साथ उसमें पीछे की तरफ कुछ क्वेश्चन पेपर भी होते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आए हुए होते हैं, तो उन क्वेश्चन पेपर को भी आपको रीड करना है। और एक क्वेश्चन अगर कोई आ गया समझना, तो उसके चार ऑप्शन होते हैं, तो हर ऑप्शन को एक टॉपिक मानते हुए पूरा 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 रीड करो।
जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, ये इस तरह की स्ट्रेटेजी आपको बनानी पड़ेगी अगर आपको एक प्रभावी तैयारी करनी है तो। कि मान लो एक सवाल आया कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध जो है वो 1527 में हुआ था। अब चार ऑप्शन आपको दे दिए कि साहब खानवा का युद्ध हो गया, रणथंबोर का युद्ध हो गया, गिंगोली का युद्ध हो गया, राजमहल का युद्ध हो गया। तो केवल आपको यह तो पता है कि 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था, आपने उस पर टिक भी कर दिया कि ठीक है 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था, मुझे उत्तर आता है, अब मैं आगे बढ़ जाता हूं। ऐसा मत करो। तैयारी करने का सही तरीका क्या होता है कि आपने खानवा के युद्ध पर टिक किया, अगर आपको खानवा के युद्ध की पूरी जानकारी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप खानवा के युद्ध के बारे में डिटेल से पढ़ो। उससे क्या होगा, बहुत सारी चीजें आपको नई आपको मिल जाएंगी, उनकी नॉलेज मिलेगी। बाकी के बचे हुए जो तीन ऑप्शन थे, गिंगोली का युद्ध था या राजमहल का युद्ध था और जो भी मैंने बोला था अभी, तो उनको भी आप पूरा जाकर डिटेल से पढ़ो, क्योंकि सोचने वाली बात है कि क्वेश्चन पेपर सेट करने वाले एग्जामिनर ने जब ये सवाल बनाया और इसके जो चार ऑप्शन दिए, तो बाकी के जो ऑप्शन है उनसे रिलेटेड भी चीजें उसके माइंड में रही होंगी, तो हो सकता है आगे वाले प्रश्नों में उन पॉइंट से रिलेटेड या उन पॉइंट से लिंक कोई ना कोई सवाल उसने बनाया ही होगा। इसलिए हर ऑप्शन को एक टॉपिक मानते हुए उसको पूरा पूरा रीड करो, इस तरीके से एक रणनीति के साथ तैयारी करो। यह तो हो गया आपका पार्ट वन। अब मैं आ जाता हूं पार्ट टू पर। देखिए पार्ट टू जो है वो है राजस्थान की जीके से रिलेटेड। राजस्थान की जीके में आपको क्या करना है, राजस्थान की ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर और पॉलिटिकल साइंस का पार्ट आएगा। इसकी तैयारी कैसे करें तो देखिए सबसे पहले तो यूट्यूब चैनल जो है BHARDWAJ CLASSES का, उस पर आपको क्या करना है, डेली दो लेक्चर आपको देखने हैं एक ही प्लेलिस्ट से रिलेटेड। जैसे मैं समझा रहा हूं कैसे करनी है तैयारी, कि अभी मैंने यूट्यूब चैनल पर पूरा सिलेबस अपलोड नहीं किया हुआ है, उसमें समय लगेगा थोड़ा, लेकिन जितना भी अभी उपलब्ध है तो आप ये सुनिश्चित करो कि जो उपलब्ध है कम से कम वो तो मैं पूरा कर लूं। तो क्या करना है, आपको एक फेयर कॉपी बनानी है, प्लेलिस्ट पर आपको जाना है और मान लीजिए अभी आपने तय किया कि मुझे पहले मेवाड़ रियासत करनी है, तो मेवाड़ से ही आप शुरू कर लेना कि मुझे मेवाड़ रियासत के पर डे दो लेक्चर देखने हैं। दो वीडियो आपने देखे और उनको देखने के बाद उनको फेयर कॉपी में आपने नोट डाउन कर लिया। अगले दिन आगे के दो लेक्चर देखो, उनको भी फेयर कॉपी में नोट डाउन करो। तो इसी तरीके से करते करते नौ दिन में आपकी मेवाड़ रियासत पूरी हो जाएगी अगर आप पर डे दो लेक्चर देखते हो तो। और पर डे अगर तीन लेक्चर देखते हो तो छह दिन में आपकी मेवाड़ रियासत पूरी हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। इसी तरीके के फिर बाकी मारवाड़ रियासत, चौहान रियासत, जयपुर रियासत और जितना भी उपलब्ध है इसी तरीके से उसको भी कंप्लीट कर लो।
फिर क्या करना है, आपको एक किताब परचेज करनी है जो लक्ष्य की किताब आएगी, जिसमें दस हजार क्वेश्चंस का सेट है, यानी दस हजार के समथिंग उसमें क्वेश्चन है। आपको क्या करना है, जो आप पढ़ते जा रहे हो उसकी जांच भी करते रहो, अपना मूल्यांकन करते रहो कि जो मैंने पढ़ा तो उसको पढ़ने के बाद अभी मेरी स्थिति क्या है, मैं कितने प्रतिशत क्वेश्चन फाइट करने की स्थिति में अभी हूं। तो जैसे मान लीजिए आपकी मेवाड़ रियासत पूरी हो गई, तो अब आप अपनी जांच करिए। आप उस लक्ष्य की दस हजार क्वेश्चंस का जिसमें सेट है उसमें मेवाड़ रियासत वाला हिस्सा खोलो और मेवाड़ रियासत से रिलेटेड जितने भी सवाल हैं उन सवालों को देखो, फाइट करो और फिर ये देखो, मान लीजिए जैसे सात सौ सवाल होंगे मान लो, और सात सौ में से आपने साढ़े छह सौ सवाल किए, तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि मैं अभी इतने परसेंट क्वेश्चन फाइट करने की स्थिति में हूं और बाकी जो बचे हुए क्वेश्चन आपको नहीं आए उनके बारे में भी आप डिटेल से पढ़ो, उनकी भी नॉलेज लो। तो एक तो हो गई राजस्थान जीके की तैयारी करने का ये तरीका। दूसरा मैं आपको दो बुक्स भी बता रहा हूं, बहुत अच्छी किताबें हैं। एक तो है पेनोरमा की हिस्ट्री की किताब, हिस्ट्री और कल्चर की आएगी, वो आप परचेज कर लेना। इसके अतिरिक्त एक किताब आएगी पेनोरमा की ज्योग्राफी की, जिसमें ज्योग्राफी का पार्ट भी आएगा और राजस्थान की पॉलिटी का पार्ट भी आएगा, यानी कि पॉलिटिकल साइंस का पार्ट भी आएगा। तो ये किताबें हो गई आपकी पार्ट सेकंड से रिलेटेड। अब आ जाते हैं हम पार्ट थर्ड पर। पार्ट थर्ड है आपका भाषा का, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों। हिंदी में इंग्लिश में दोनों में ज्यादातर ग्रामेटिकल पोर्शन है। इसकी तैयारी अच्छे से तभी होगी जब आपको भाषा का अच्छा ज्ञान होगा। पहले हिंदी की बात करता हूं। देखिए हिंदी के लिए आपका जो सिलेबस है वो है संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द शुद्धिकरण, वाक्य शुद्धिकरण, तो इस प्रकार से ये आपके टॉपिक्स हैं। आप क्या करिए, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ में जो हिंदी ग्रामर की जो किताबें चलती हैं उनको उठाइए सबसे पहले, और उसमें जितने भी संधि के, समास के, प्रत्यय के, उपसर्ग के, शब्द शुद्धिकरण के, वाक्य शुद्धिकरण के जितने भी एग्जाम्पल्स हैं उन सबको समझते हुए ध्यान कर लीजिए, यानी अपनी प्रैक्टिस बढ़ाइए। एक बार इतना कर लो, इतना करने के बाद फिर बाद में मुझे कमेंट्स करना कि साहब इतना हो गया, अब हमें आगे क्या करना चाहिए, मैं बाद में और जानकारी दे दूंगा। इसके अतिरिक्त रही इंग्लिश की बात, तो देखिए इंग्लिश स्ट्रॉन्ग करने का एक ही तरीका होता है, आपकी वोकैब जितनी अच्छी होगी, वोकैबुलरी आपकी जितनी अच्छी होगी, उतनी ही आपकी इंग्लिश भाषा के प्रति समझ विकसित विकसित होगी। भाई ये तो हम जानते हैं कि राजस्थान वासियों के डीएनए में इंग्लिश कम होती है। अब तो फिर भी नर्सरी, एलकेजी, फर्स्ट क्लास में इंग्लिश स्टार्ट हो जाती है, लेकिन पहले के किसी समय में राजस्थान में छठी क्लास में पहली बार एबीसीडी सिखाई जाती थी। तो इंग्लिश में ना तो हमारी रुचि होती है और ना ही इंग्लिश भाषा पर इतनी अच्छी हमारी कमांड होती है, और खास तौर से जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ में समस्या आती है। तो एक तो आप न्यूज़पेपर लागू चालू करें डेली। न्यूज़पेपर आता है एक द टाइम्स ऑफ इंडिया, उसकी सरल भाषा है, ज्यादा टफ नहीं है। हिंदुस्तान टाइम्स और द हिंदू के मुकाबले उसकी भाषा सरल है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया को आप चालू करें, डेली एक या दो पैराग्राफ आप पढ़ें और जो उसमें शब्द आ रहे हैं उन शब्दों को उनका हिंदी अर्थ क्या होता है वो आप देखें और कोशिश ये करें कि किसी भी इंग्लिश के शब्द का जो अनुवाद आप देखें तो इंग्लिश टू हिंदी देखने की बजाय इंग्लिश टू इंग्लिश ही देखें। इसके लिए क्या करें, कोई डिक्शनरी खरीदने की आवश्यकता नहीं है, प्ले स्टोर पर एक से एक डिक्शनरी उपलब्ध है, आप डाउनलोड करिए, जो नया शब्द आया उसमें टाइप करिए और उसका अर्थ तुरंत आपके समक्ष उपलब्ध हो जाएगा। तो एक तो वोकेबलरी आप अपनी स्ट्रॉन्ग करिए और दूसरा यूट्यूब पर एक से एक चैनल होंगे जहां पर इंग्लिश पढ़ाई जाती है, तो उन चैनल को सर्च करके उनके लेक्चर देखिए और उनको नोट डाउन करिए। और जो पिछले वर्षों के जो पेपर्स हैं एसएससी के आए हुए या अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के, उन पेपर्स को भी आपको फाइट करना है। इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन सेट होते हैं। सबसे जरूरी होता है पेपर फाइट करना, क्योंकि उसके बिना आप कितना ही पढ़ते रहो आपको यह आइडिया नहीं हो पाएगा कि एग्जामिनर क्वेश्चन सेट किस तरीके से करता है। यह भाषा की बात हो गई। अब मैं आ जाता हूं अगला टॉपिक मैथमेटिक्स और रीजनिंग। देखिए मैथमेटिक्स और रीजनिंग के टोटल 19 टॉपिक हैं और मैथमेटिक्स रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है जो बिना टीचर के समझने में थोड़ी समस्या आती है। मैथमेटिक्स रीजनिंग हम ऑनलाइन भी कर सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन की सबसे बड़ी समस्या यह है कि मैथ और रीजनिंग पढ़ने के दौरान जब तक स्टूडेंट और टीचर में, यानी शिक्षक और विद्यार्थी के बीच जब तक समस्या के समाधान को लेकर आपसी बातचीत नहीं होती, तब तक मैथमेटिक्स और रीजनिंग अच्छे से नहीं समझी जा सकती है। तो अगर आपको यूट्यूब पर कोई अच्छे वीडियोस मिले तो वो देख लीजिए। वैसे मैथमेटिक्स और रीजनिंग के लिए आप जहां पर भी रहते हैं, कोई डूंगरपुर या जैसलमेर या बाड़मेर जहां भी रहते हैं, तो आपके आसपास कोई अच्छी कोचिंग्स हो मैथ रीजनिंग की, तो वो आप एक बार देख लेना, अच्छी फैकल्टी हो मैथ रीजनिंग की आप ज्वाइन कर लेना। और जो जयपुर या इसके आसपास रहते हैं और मैथ रीजनिंग की क्लास अगर मुझसे लेना चाहते हैं तो आंख बंद करके मेरे पास में आ जाना, मैथ रीजनिंग जो पढ़ा दूंगा उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। यह मेरा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, यह मेरा कॉन्फिडेंस है जो कि वर्षों से अध्ययन कराने के बाद विकसित हुआ है, वर्षों से अध्ययन कराने के बाद मेरे अंदर आया। लेकिन फिर भी मैथमेटिक्स और रीजनिंग के जो नोट्स होंगे वो मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, पीडीएफ उपलब्ध करा दूंगा मैथ रीजनिंग की, वो आप देख लेना। इसके बाद मैं बात करता हूं लास्ट हमारा जो पार्ट है कंप्यूटर साइंस का। कंप्यूटर साइंस के लिए देखिए, एक तो वही स्कूल्स में जो आपकी बुक्स चलती हैं वो देख लेना, 8वीं 9वीं 10वीं की, उनको पढ़ लेना। आरएससीआईटी का कोर्स आपने किया होगा तो वो बुक देख लेना, उसमें भी काफी कुछ मैटर दिया हुआ है। एक बार इतना पढ़ लो, इतना पढ़ने के बाद एक किताब और है आरबीडी की जो इन दिनों अभी आई है। उस आरबीडी की किताब में कांस्टेबल और पटवार दोनों के सिलेबस के अकॉर्डिंग उस किताब को निकाला गया है, वो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड है, तो उस किताब को भी आप ले लेना।
ये थोड़ा थोड़ा आप पढ़ते रहें, ज्यादा बर्डन के साथ आपको नहीं पढ़ना है, चीजों को आपको एंजॉय करना है। जितना पढ़ा जाए खुशी खुशी उतना ही पढ़ना है। और इन सबके साथ साथ एक तो आप में रेगुलरिटी होनी चाहिए, नियमितता होनी चाहिए कि भले ही डेली आप दो लाइन पढ़ रहे हो लेकिन दो लाइन पढ़ो, उससे जब आप में नियमितता आ जाएगी तो दो की चार और चार की बीस लाइन कब हो जाएंगी आपको पता ही नहीं चलेगा। और दूसरा, पढ़ाई के साथ साथ आपको अपनी सेहत और न्यूट्रिशन पे ध्यान देना, ये सबसे जरूरी होता है। क्योंकि होता क्या है, इतने पढ़ते पढ़ते हम अपने माइंड से काम तो करवा रहे हैं लेकिन माइंड को जितने न्यूट्रिशन चाहिए, जितनी एनर्जी चाहिए, वो माइंड को नहीं दे रहे हैं। इसलिए डेली एक्सरसाइज के लिए थोड़ा समय जरूर निकालना और न्यूट्रिशन प्रॉपर लेते रहना, ताकि आपके माइंड से आप जितना वर्क करवा रहे हैं उसको इतना न्यूट्रिशन उपलब्ध हो सके और वो बिना थके हुए अपना काम कर सके। और साथ ही साथ लाइफ को एंजॉय तो करते रहो, मजे भी करते रहो, घूमते रहो। एक दिन अपने लिए भी निकालो जहां पर घूमने के लिए जाओ, यानी आपको पढ़ाई को एंजॉय भी करना है और अपनी लाइफ को भी एंजॉय करना है। तो इस तरीके से, इस स्ट्रेटेजी के साथ अगर आप तैयारी करेंगे तो महीने, दो महीने में, तीन महीने में आपकी कब सिलेबस आपका कब कंप्लीट हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा और आप तैयारी के साथ साथ एंजॉय भी करते रहेंगे। पहले आप इतना करिए जो मैंने आपको बताया है, उसके बाद फिर किस प्रकार से पर डे आपको टेस्ट फाइट करना है इसको लेकर मैं एक वीडियो और बना दूंगा। लेकिन पहले आप डेढ़ दो महीने पढ़कर अपने आप को इस स्थिति में लेकर आ जाओ कि आप टेस्ट फाइट कर सको। और जैसे भी आपकी तैयारी चल रही है कमेंट बॉक्स में आप बताना, और भी कोई अगर आपके और क्वेश्चंस हों जिन पर हो सकता है मेरा ध्यान नहीं गया हो तो उन क्वेश्चंस को बताना, उससे रिलेटेड में रिलेटेड भी एक वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। Thank you, धन्यवाद। और आपका पटवार में सिलेक्शन हो, एक सीट ध्यान रखना, एक सीट आपके लिए ही है, तो आपको अपने हिस्से की एक सीट लेनी ही लेनी है। आपको पटवारी में सिलेक्शन के लिए मैं पहले यानी कि अग्रिम बधाई और शुभकामनाएं दे देता हूं। धन्यवाद।